जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र।
स्वागत है आप सभी का हमारे विशेष कार्यक्रम समस्या एक समाधान अनेक। मैं हूं डॉक्टर Priya Jain,
मैं डॉक्टर Pradeep Jain,
vastu expert, astrologer and mantra therapist.
Anant world परिवार की तरफ से आप सभी का हार्दिक स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। भक्तामर स्तोत्र की यह अक्षुण्ण धारा लगातार प्रवाहित हो रही है। जन जन की आस्था का जो केंद्र, जन जन के आराधना का जो केंद्र, ये भक्तामर स्तोत्र आज संपूर्ण विश्व में भक्तामर स्तोत्र बड़े आदर के साथ, बड़े सत्कार के साथ, बड़ी दिव्यता के साथ पढ़ा जा रहा है और इसके लाभों को जैन ही नहीं बल्कि जैनेतर बंधु भी पूर्ण रूप से उठा रहे हैं। हमने पिछले दस वर्षों में हजारों लोगों पर इसके सफल परीक्षण और अनुसंधान किए, देखा और पाया। जैनेतर बंधुओं से में भक्तामर जल्दी काम करने लग जाता है, उनकी आस्था और विश्वास इस पर जल्दी जुड़ जाती है और उनको शीघ्र अतिशीघ्र आराम मिलने लग जाता है। ऐसा नहीं है कि जैन बंधु इस भक्तामर स्तोत्र का पठन पाठन नहीं करते, इसका उच्चारण नहीं करते या इस पर श्रद्धा नहीं रखते। रखते हैं, लेकिन एक छोटा सा विकल्प, एक छोटी सी गुत्थी, एक छोटी सी गांठ हमारे मार्ग को अवरुद्ध कर देती है। रास्ता कितना भी क्लियर हो और एक छोटा सा व्यवधान, एक छोटा सा कांटा पैर में छुप जाए तो उस रास्ते को पार नहीं किया जा सकता। हमारा जीवन तो देखा जाए तो व्यवधानों से ही भरा पड़ा है। हमें कब क्या करना है, कैसे करना है, यह ज्ञात ही नहीं है और अज्ञात में हम इस भक्तामर का उच्चारण अज्ञानवश किए जा रहे हैं, गलत उच्चारण कर रहे हैं, गलत तरीके से पढ़ रहे हैं और भावों को तो पता ही भी नहीं होता, क्योंकि हमारा उद्देश्य सिर्फ सिर्फ गिनती करना हो जाता है।
जब तक सदगुरु हमें नहीं बताते तब तक हम सही मार्ग पर नहीं आगे बढ़ पाते। हर किसी के जीवन में सदगुरु भी नहीं होते, हर किसी के जीवन में एक गाइडर, एक मेंटर नहीं मिल पाते। तो क्या हम उस सन्मार्ग को कैसे प्राप्त करें, उस अंधकार से प्रकाश की ओर कैसे जाएं, हम अपने आप से मिलने का जो रास्ता है उस रास्ते तक कैसे पहुंचें। यह एक खोज अनंत काल से चलती आ रही है और आगे भी अनंत काल तक चलती रहेगी। लेकिन भक्तामर सूत्र का उनतालीस नंबर काव्य को जो पठन पाठन और स्मरण करता है, उनके सारे द्वार स्वयं खुल जाते हैं, उनको सन्मार्ग मिल जाता है, वो अंधकार से प्रकाश की तरफ आगे बढ़ जाते हैं। मानतुंग स्वामी ने ऋषभदेव प्रभु की भक्ति करते हुए अपना सन्मार्ग तो प्राप्त किया ही, संपूर्ण विश्व के लिए भी यह मार्ग उद्घाटित कर दिया। दूसरा, क्रोध के आवेश में व्यक्ति अपना आपा खो देता है और सही और गलत का विचार भूल जाता है। जब सही और गलत का विचार खम समाप्त हो जाता है तो व्यक्ति गलत मार्ग पर ही चलता है, कभी भी सन्मार्ग पर नहीं चलेगा। जो भावपूर्वक, श्रद्धापूर्वक, भक्तिपूर्वक, अंतरंग से भक्ति करते हुए, प्रभु की स्तुति करते हुए, प्रभु के चरणों में अपने आप को समर्पित करते हुए भक्तामर के इस उनतालीस नंबर काव्य को पढ़ते हैं, उच्चारण करते हैं, स्मरण करते हैं, निश्चित ही उनके क्रोध रूपी कसाय तो कम होती ही है और सन्मार्ग उनको पथ प्रदर्शित हो जाता है, सन्मार्ग मिल जाता है और वे अपने जीवन का वास्तविक उद्देश्य क्या है कि मैं इस संसार में क्यों आया हूँ, मेरे संसार में आने का कारण क्या है, मेरे संसार में आने का प्रयोजन क्या है, यह जब व्यक्ति को ज्ञात हो जाता है तो एक ही सूत्र का उच्चारण करता है वो, अरिहंते शरणम पवव्यामि, सिद्धे शरणम पवव्यामि, साहू शरणम पवव्यामि, केवली पन्नतम धम्मम शरणम पवव्यामि। इस सूत्र को जो अंगीकार कर लेता है वो प्रभु के चरणों में हमेशा हमेशा के लिए विलीन हो जाता है और उस अंतिम सुख जो जीवन की अंतिम अवस्था है, मोक्ष सुख को भी प्राप्त कर लेता है। तो जानते हैं भक्तामर स्तोत्र के इस उनतालीसवें काव्य के बारे में, इसके उच्चारण, अर्थ और व्याख्या।
तो सबसे पहले हम उनतालीसवीं गाथा का उच्चारण सीखते हैं। भिन्नेब कुंभ गलदुज्ज्वल शोणिताक्ता मुक्ताफल प्रकर भूषित भूमि भागः बध क्रम क्रमगतां हरिनाधिपोऽपि नाक्रामति क्रमयुगाचल संशितन्ते। भिन्नेब आधा नाभि है और पूरा नाभि है तो उसको टच करके हम आगे बढ़ेंगे। भिन्नेब कुंभ, भिन्नेब कुंभ गलदुज्वल, आधा जा पूरा जा भी है तो टच करके आधा जा को फिर आगे बढ़ेंगे। गलदुज्वल शोणिताक्ता मुक्ताफल मुक्ताफल प्रकर भूषित भूषित, भा पर बड़े उ की मात्रा है, भूषित भूमि भागः। गह पर विसर्ग है तो हमें यहाँ पर सारी सांस का विसर्जन करना है और दोनों भा में बड़े उ की मात्रा है तो भा को लंबा लेना है। भिन्नेब कुंभ गल दुज्वल शोणिताक्ता मुक्ताफल प्रकर भूषित भूमि भागः बध क्रम, द के नीचे ध भी है और म पर विसर्ग है तो सांस का विसर्जन भी करना है। बध क्रम क्रम गताम कर्म गताम हरिनाधिपोपि हरिनाधिपोपि क्रामति नाक्रामति क्रमयुगाचल कर्मयुगाचल संशितन्ते। बिंदी के बाद क्या आ रहा है? त, त थ द ध न होता है तो बिंदी को चरण क्या होगा? न। युगाचल संशितन्ते। अब हम वर्ड टू वर्ड अर्थ समझते हैं। भिन्नेब, भिन्नेब को हम संधि विच्छेद करेंगे। भिन्न मीन्स क्या होता है? विदीर्ण, और ईम मीन्स क्या होता है? हाथी। कुंभ, कुंभ मीन्स क्या होता है? गंड देश। गल दुज्वल को भी हम संधि विच्छेद करेंगे। गलत, गलत मीन्स भीगे हुए और उज्जवल मीन्स शुभ।
शोणिताक्त को क्या कहते हैं, क्या अर्थ है? रक्त। मुक्ताफल मीन्स मोती। प्रकर, प्रकर मीन्स समूह। भूषित, भूषित मीन्स शोभायमान। भूमि भागः पृथ्वी तल। बद्ध क्रम आक्रमण करने के लिए प्रस्तुत। कर्मगतम मीन्स पैरों के बीच आते हुए। हरिनाधिपोपि को हम संधि विच्छेद करेंगे। हरिनाधिपो मीन्स सिंह और अपि मीन्स भी। नाक्रामती, नाक्रामती का भी हम संधि विच्छेद करेंगे। न मीन्स नहीं और आक्रामती मीन्स आक्रमण करता है। क्रम, क्रम मीन्स क्रम से, कंटिन्यूटी। युगाचल मीन्स को भी हम संधि विच्छेद करेंगे। युग मीन्स दोनों पैर और अचल मीन्स पहाड़। संशितन मीन्स आश्रय लेने वाले को, आश्रय लेने वाले को। तै मीन्स आपके।
जो व्यक्ति भगवान ऋषभदेव की आश्रय ले लेता है तो मानतुंग स्वामी कहते हैं कि सिंह भी उस पर आक्रमण नहीं करता। बड़ी विचित्र सी बात लगती है कि कौन सा शेर है जो शेर अभी गजराज के मस्तक का भेदन कर कर आया है, जिसके मुंह पर और पंजों पर रक्त बह रहा है, श्वेत ललिमा युक्त रक्त। सामान्य रक्त की बात नहीं करेगी, रक्त तो लाल है, लेकिन जो हाथी के गंड स्थल पर जो मणि मुक्ताएं थी वो भी उनका भी भेदन कर दिया, उनको भी फोड़ दिया, और तो उनकी गज मुक्ताओं से वो जो रक्त है वो श्वेत रक्ताभ हो चुका है। ऐसे सिंह के आगे जाने पर भी सिंह आपको कुछ भी नहीं कहे, सिंह आपसे दोस्ती कर ले, ऐसा कैसे पॉसिबल है? ये सब संभव है। ये अणुओं का परिणमन जब हो जाता है, जब भावों का परिणमन हो जाता है, भावों का विसर्जन हो जाता है, जब भाव बदल जाते हैं, चित्त की अवस्थाएं बदल जाती हैं, चित्त की दशाएं बदल जाती हैं, हमारे सोचने और समझने की शक्ति और सामर्थ्य बदल जाती है, तो कोई भी कितना भी हिंसक जीव हो आप पर आक्रमण नहीं कर सकता। आप निहत्थे हो तो भी इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। वर्तमान समय में सिंहों की संख्या बहुत कम रह गई है, शेरों की संख्या बहुत कम रह गई है, लेकिन जब आचार्य मानतुंग स्वामी ने काव्य भक्तामृत लिखा, रचना की इसकी, तो उस समय बहुत सारे शेर जंगल और शहरों में आतंक मचाते रहते थे।
लेकिन उन्होंने कहा कि कोई मंत्र साधक इस काव्य को पढ़कर जंगल में भी चला जाए तो भयंकर से भयंकर, विकराल से विकराल शेर भी, कोई सिंह भी उसका बाल भी बांका नहीं कर सकता। तो क्या यह संभव है? जी हाँ, हमने अनेकों बार देखा भक्तामर हीलिंग के माध्यम से, रेकी हीलिंग के माध्यम से अनेकों जन हमारे यहाँ उपचार कराने आते हैं, अपनी समस्या को लेकर आते हैं, अपनी व्याधियों को लेकर आते हैं। लेकिन जब डॉक्टर भी कह देते हैं I am sorry कि अब हम कुछ नहीं कर सकते, और हम उन्हें भक्तामर मंत्र हीलिंग, रेकी हीलिंग के माध्यम से उपचार देना प्रारंभ करते हैं, तो उनके अनुओं की परिमन की शक्ति बढ़ जाती है। जहां डॉक्टर कुछ देर पहले कह रहा होता है कि अब ये ज्यादा समय तक जीवित नहीं रह सकते, उसी समय उसको भक्तामर की मंत्र उपचार शक्ति दी गई, उसी समय उसको रेकी हीलिंग की शक्ति दी गई, तो क्षण भर में ही रोग और अणुओं का परिणमन होता है और व्यक्ति स्वस्थ होने लग जाता है। वो कैंसर जैसी बीमारियां हों, पैरालिसिस जैसी बड़ी बड़ी बीमारियां हों, वो किडनी फेलियर हो, ब्रेन हेमरेज हो, या अन्य ऐसे असाध्य रोग हों जिनका आम बोलचाल की भाषा में या मेडिकल की भाषा में या वर्तमान मेडिकल सिस्टम के पास जिनका परफेक्ट कोई उपचार नहीं है, हमने उन रोगियों को भी स्वस्थ होते हुए देखा है। आप उन रोगियों को देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को अवश्य विजिट करें, हमारी वेबसाइट पर जरूर जाएं, उनके अनुभवों को जरूर पढ़ें। इसलिए नहीं कि उनके अनुभव सुनने हैं या आपको यूट्यूब पर जाना है या आपको मेरे बारे में जानना है, सिर्फ इसलिए कि वो विश्वास की शक्ति, वो जीत का हौसला आपके अंदर भी पैदा हो जाए। हमारे अपने अक्सर कर्म उदय आने से बीमार हो जाते हैं, स्वस्थ हो जाते हैं, और हम सबसे पहले हॉस्पिटल की तरफ मुंह करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं। तो क्यों हम इस अमूल्य औषधि को, इस अमृत में औषधि भक्तामर स्तोत्र को सबसे प्रारंभ में ही प्रारंभ कर दें, सबसे पहले इसको लेना प्रारंभ कर दें, स्टार्ट कर दें।
और जिन लोगों ने भी ये औषधि प्रारंभ में ली, उनको कैंसर जैसी वेदनाएं भी दूर हो गई, वो आज सुखी और स्वस्थ जीवन जी रहे हैं। लेकिन आग्रह जरूर करूंगा आप सभी से कि आप हमारे YouTube चैनल पर अवश्य विजिट करें, लोगों के अनुभव को जरूर सुनें कि उन्होंने भक्तामर स्तोत्र के माध्यम से, रेकी हीलिंग के माध्यम से अपने जीवन को कैसे परिवर्तित किया, अपने आप को कैसे परिवर्तित किया। इन्हीं सब चीज़ों को सिखाने के लिए कि अणुओं का परिणमन कैसे किया जाता है, विचारों और भावनाओं का परिणमन कैसे किया जाता है। जब हम एक शब्द का उच्चारण करते हैं तो शरीर के 70% मेडिकल सिस्टम चेंज हो जाते हैं। मृत्यु को छोड़कर व्यक्ति हर चीज़ पर विजय पा सकता है। लेकिन भक्तामर स्तोत्र वो स्तोत्र है जो महामृत्युंजयी है, जो मृत्यु पर भी विजय पा लेता है, जो मृत्यु पर भी जीत पा लेता है, मरणासन अवस्था में भी लोगों को स्वस्थ कर देता है। तो क्यों ना हम आज से ही जानना प्रारंभ करें, दुखों से मुक्त होने के लिए, पीड़ाओं से मुक्त होने के लिए, अभावों से मुक्त होने के लिए, अपने जीवन में सुख, शांति, समृद्धि, ऐश्वर्य, आनंद सब कुछ प्राप्त करने के लिए जाने, समझें भक्तामर स्तोत्र के इन अद्भुत रहस्यों को। जो एक बार इस रहस्य को जान लेता है, समझ लेता है, पहचान लेता है, वो जीवन में कभी भी दुखी नहीं रहता। आचार्य मानतुंग स्वामी की अपार अनुकंपा हमारे और हमारे समाज के ऊपर रही, जिन्होंने हजारों वर्ष पूर्व ये अमूल्य धरोहर इस संसार के लिए और हमारे समाज के लिए और हमारे लिए सौंप के चले गए। उनकी सोच निश्चित ही अद्भुत रही होगी, उनका चिंतन हमारी सोच से बाहर रहा होगा, जिन्होंने हजारों वर्ष पूर्व आने वाली समस्याओं के लिए भी वो कुछ ना कुछ लिखकर चले गए, समाधान दे गए। तो इसलिए हम आपसे कहते हैं कि समस्या एक हो सकती है, समाधान अनेक होते हैं।
अनेक
तो भक्तामर का एक एक काव्य, एक एक रिद्धि मंत्र, एक एक मंत्र जाप अपने आप में अद्भुत और रहस्यमयी है। इन सभी को जानने के लिए, समझने के लिए आप हमारे YouTube channel
Bhaktamar Mantra healing पर जाकर विजिट कर सकती हैं और हमारी वेबसाइट है www.bhaktamarmantrahealing Dot com और दिए हुए नंबर पर आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं अपनी क्वेरीज के रिगार्डिंग, अपनी प्रॉब्लम्स के रिगार्डिंग। आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है तो आप उसके थ्रू भी हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करने में।
तैयार रहेंगे, तत्पर रहेंगे और हमें खुशी होगी कि हम आपकी कुछ सहायता कर पाए भक्तामर स्तोत्र के माध्यम से। आज में हमें बहुत प्रेम से और शांति सुना, आपका बहुत बहुत आभार। कल मिलते हैं इसी समय, तब तक के लिए जय जिनेन्द्र, जय जिनेन्द्र।